सावन के पवित्र मास की शुरुवात हो चुकी है सावन की इस महेने में भक्तकन महादेव को प्रसंद करने के लिए पैदल चल कर गंगाजल भगवान शूक को और पित करते हैं तो इसी प्रकार आज तिरोडा के सबसे प्राशिन मंदिरों में से एक मंदिर भूतनाच मंदिर में कावड यात्रा का आयोजन किया गया था जिसमें भक्तकन मंदिर से दस किलोमेडर के अंतर पर विराचित वैंगंगा नदी का पवित्र जला कर भगवान शूक को और पित करेंगे कावड यात्रा की शुरुवात श्री भूतनाच मंदिर से सुबस साथ बज़े हो जाती है भक्तकनों को बसो में बैटा कर श्री वैंगंगा नदी तक पहुचाया जाता है कावड यात्रा में पहुचे सभी यात्रियों का नगर के वरिश लोगोदारा स्वागत किया जाता है मेरी यहाँ पहली कावण यात्रा थी और यहाँ लोगों की भगवाई शूखे प्रतियास्ता देखकर मेरा मन प्रसन्न हो जाता है और मन में भक्ती जाग उपती है धीरे धीरे सभी भक्तगन कावण लेकर घाट की और आगे बढ़ते हैं लेकिन गंगा चल ले जाने से पहले यहाँ गंगा माताजिक की आर्थी की जाती है तो कुछ इस प्रकार भगवाई शूख की पवित्र कावण यात्रा को शुरुवात हो जाती है मेरा कर्म तु ही जाने क्या पुरा है क्या भरा तेरे रास तेत मैं तु आपलमूंद के चला तेरे नाम की जो तने सारा हर लिया था मस्मिरा नवो नवोश संकरा दोने राप संकरा तेरे नाम संकरा सिष्ट के करम से भी पहले तेरा रास था ये जग रहे या ना रहे रहे की तेरी आस था क्या समन क्या तु रहे दोने तेरी महान था महान था महान था सीथियों की ओट में मोतियां जिस तरह मेरे मन में शंकरा तू बसा है उस तरह मुझे भरम था जो है मेरा था कभी नहीं मेरा अर्थ क्या निर अर्थ क्या जो भी है सभी तेरा तेरे सामने थै चुका मेरे सर पहात रख तेरा तक भरम था मेरे सक्कारा नहीं मेरा था मेरे सर पहात नहीं था जो भी है जो पहात रख तेरा